आदरणीय प्रधानमंत्री जी का तहे दिल हार्दिक स्वागत करता हूं और अभिनंदन करता हूं और विशेष रूप से इसलिए भी अभिनंदन करता हूं कि प्रधानमंत्री जी की दूरदर्शिता, उनकी काल्पनिक क्षमता और दृढ़ इच्छा शक्ति का यह परिणाम रहा है कि आज defense ऑफिस कॉम्प्लेक्स का यहां पर उद्घाटन हो रहा है। और प्रधानमंत्री जी, रक्षा मंत्री होने के नाते मैं ये कहना चाहूंगा कि रक्षा क्षेत्र के इतिहास में यह एक उल्लेखनीय कार्य हुआ है जो कि आपके मार्गदर्शन में हुआ है। सेंट्रल विस्टा की इस ऐतिहासिक परियोजना में पहली अचीवमेंट यह defense के नाम से होना हमारी ओवरऑल Security के प्रति जो आपका commitment है, आपकी सरकार का जो commitment है, इसको यह दर्शाता है। New Delhi के जिस हिस्से में हम सेंट्रल विस्टा, जिसे हम सेंट्रल विस्टा के नाम से जानते हैं, इसका निर्माण आज से लगभग एक शताब्दी पहले अस्थायी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए किया गया था। राष्ट्रपति भवन के इर्द गिर्द जो भी हटमेंट्स हम देखते हैं, वे दरअसल, जैसा पुरी जी ने बतलाया, सेकेंड वर्ल्ड वॉर के समय में बैरक थे, अस्तबल थे और वह भी पूरी तरह से अस्थायी थे। परंतु कालांतर में यह अस्थायी व्यवस्था धीरे धीरे अस्थायी होती चली गई। वक्त के अनुसार बदलाव की जरूरत थी। जैसे वक्त के अनुसार आप बराबर बदलाव करते रहते हैं, उसके बारे में सोचते रहते हैं, लेकिन वह बदलाव नहीं हो पाया। यथा स्थितिवाद का जो रवैया है उसके कारण यह हम लगातार उसी रास्ते पर चलते गए। और मैं समझता हूं कि यह हटमेंट्स उन्हीं विरासतों में से एक है। और इन बैरकों, हटमेंट्स में ऑफिशियल्स सत्तर वर्षों से लगातार काम करते चले आ रहे थे और बिल्डिंग्स इतनी जर्जर हो गई थी कि टूटने के कगार पर थी। कभी-कभी तो मुझे भी इसकी शिकायतें रक्षा मंत्री होने के नाते प्राप्त हुई हैं। यह हमारे अधिकारियों की वर्किंग कंडीशन को भी प्रभावित करता था। और इस हटमेंट का फैलाव सेंट्रल विस्टा की इक्यानवे एकड़ भूमि पर, जैसा मुझे बतलाया गया है, है, जिसके कारण इस जगह का जो ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन जितना होना चाहिए था उतना ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन इसका नहीं हो पा रहा था। लेकिन जैसा मैंने कहा कि आपने ही अपनी दृढ़ इच्छा शक्ति का परिचय देते हुए अपनी काल्पनिक क्षमता के आधार पर इतना बड़ा यह फैसला किया है, जिसके परिणाम स्वरूप यह कॉम्प्लेक्स बनकर तैयार हुआ है। जैसा आपको बतलाया गया है कि सात हजार से अधिक कर्मचारी और अधिकारी इस कॉम्प्लेक्स में पहले की अपेक्षा कहीं अधिक अच्छी वर्किंग कंडीशन में, अधिक इफिशियंसी के साथ वह काम कर सकेंगे।
और प्रधानमंत्री जी, यह कॉम्प्लेक्स इक्कीसवीं सदी के ऑफिसर्स के लिए हर प्रकार से उपयुक्त है और हर तरह की सुविधाएं भी इस defense कॉम्प्लेक्स में उपलब्ध हैं, ऐसा मुझे बतलाया गया है। और साथ ही को लोकेशन के कारण विभिन्न ऑफिसर्स के बीच तालमेल भी पहले की अपेक्षा अधिक बढ़ेगा, क्योंकि हटमेंट्स और बैरक्स में यह संभव नहीं था, लेकिन यहां पर कोलोकेशन होने के कारण विभिन्न ऑफिसर्स के बीच जो कोऑर्डिनेशन होना चाहिए, स्वाभाविक रूप से वह कोऑर्डिनेशन बढ़ेगा। और प्रसन्नता का विषय है, जैसा पुरी जी ने भी बतलाया कि कोविड के चैलेंजेस के बावजूद निर्धारित समय में, माने एक साल के अंदर ही यह पूरा हुआ, हो गया। और जिस जुनून के साथ ये हाउसिंग और अर्बन अफेयर्स मिनिस्ट्री ने काम किया है, उसकी जितनी भी प्रशंसा की जाए कम है। और उनके सचिव जब दुर्गा शंकर जी मिश्र से जब भी हमारी बात हुई तो मैंने उनके अंदर जो जुनून देखा, पहले मुझे नहीं लगता था कि निर्धारित समय में पूरा हो पाएगा, लेकिन जुनून देखने के बाद हमारा विश्वास पक्का होता चला गया कि बार बार वह कहते थे कि नहीं, हम इसको समय के अंदर पूरा करेंगे और ये कॉम्प्लेक्स पूरा हो गया है। और इस अवसर पर प्रधानमंत्री जी के प्रति मैं आभार व्यक्त करना चाहूंगा, जिनके नेतृत्व में सरकार बनने के साथ ही रक्षा सशक्तिकरण का काम बड़ी तेजी के साथ प्रारंभ हुआ है। चाहे वन रैंक वन पेंशन का काम हो, चाहे सीडीएस की नियुक्ति का प्रश्न हो, चाहे defense मॉडर्नाइजेशन हो, चाहे defense एक्विजिशन हो, और रक्षा क्षेत्र में आत्मनिर्भरता के लिए आपके नेतृत्व में किए गए प्रयासों का परिणाम अब धीरे धीरे सामने आने लगा है। मैं समझता हूं कि इसमें बहुत विस्तार में जाने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन मैं यह भी कहना चाहूंगा कि यह तो अभी एक शुरुआत मात्र है और सेंट्रल विस्टा के रीडेवलपमेंट की शुरुआत नेशनल वार मेमोरियल के साथ होना, मैं समझता हूं स्वयं इस प्रकार की आपकी दूरदर्शिता और हमारी सेनाओं के प्रति आपके commitment को यह दर्शाता है। देवियों एवं सज्जनों, नए पार्लियामेंट के कंप्लीशन और सेंट्रल विस्टा के पुनर्निर्माण के साथ माननीय प्रधानमंत्री जी की परिकल्पना के अनुरूप जब यह इलाका निखर कर भव्यता के साथ सामने आएगा, तब यह नए और सशक्त भारत का पूरी तरह से प्रतिनिधित्व करेगा, ऐसा मेरा पक्का विश्वास है। इस अवसर पर मैं आवासन और शहरी कार्य मंत्री श्री हरदीप सिंह जी पुरी और उनके पूरे मंत्रालय को और सीपीडब्ल्यूडी विभाग को भी हार्दिक बधाई देता हूं और जो उन्होंने अथक परिश्रम किया है तब जाकर यह निर्माण पूरा हो गया है। इसलिए पुनः अपनी तरफ से उन सबको हृदय की गहराइयों से बधाई देते हुए और आपके प्रति आभार व्यक्त करते हुए अपना निवेदन समाप्त करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।